हे दोस्तों नमस्कार, मैं आपका दोस्त इंजीनियर कुमार मनीष स्वागत करता हूं आपके यूट्यूब चैनल Job India में। प्यारे दोस्तों, अभी आपने Job India को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, वीडियो को शेयर कर दो। DSSSB सीधी भर्ती 2022, जी हाँ दोस्तों 2022 में 5276 पदों पर परमानेंट सरकारी भर्ती आ रही है। इसमें दोस्तों वैकेंसी लिस्ट आ चुकी है, आप लोग अपना क्वालिफिकेशन बिल्कुल ऑफिशियली चेक कर सकते हो, साथ ही कैटेगरी वाइज यहाँ पे वैकेंसी देख सकते हो। इसमें दोस्तों सभी के लिए वैकेंसी की लिस्ट आ चुकी है। दोस्तों अभी आपको बता दें वैकेंसी बढ़ने वाली है, क्योंकि जो आपके यहाँ पे डिपार्टमेंट है और कुछ डिपार्टमेंट जो है वैकेंसी अभी DSSSB को नहीं भेजा है, इसलिए दोस्तों जिन्होंने यहाँ पे भेजा है उसकी लिस्ट ऑफिशियली आ चुकी है। DSSSB ने अभी अभी यहाँ पे एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है, इसमें वैकेंसी की लिस्ट देख सकते हो। साथ ही इस नोटिफिकेशन में बोला गया है कि कब से आप लोग फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। तो दोस्तों बहुत ही बड़ी खुशखबरी बिल्कुल ऑफिशियली अभी अभी निकल के आ रही है। इसमें staff nurse, ANM, JE, AE, TGT, PGT, primary teacher, assistant teacher, pharmacist, paramedical staff, 10वीं पास, 12वीं पास, इसके अलावा और भी बहुत सारे पोजीशन पर वैकेंसी आ रही है। वैकेंसी के लिए दोस्तों बता दें तो 2022 में आएगी। अभी ये नोटिफिकेशन आ चुका है, कितनी वैकेंसी है, क्वालिफिकेशन क्या है, सब कुछ इस नोटिफिकेशन में मेंशन कर दिया गया है। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको जो है सारी इन्फॉर्मेशन ए टू जेड सारी इन्फॉर्मेशन बिल्कुल ऑफिशियली देने वाले हैं। तो वीडियो को स्किप मत करना, पूरी इन्फॉर्मेशन दी जाएगी। तो बिल्कुल आपसे रिक्वेस्ट है, क्योंकि अभी आप लोग वीडियो को स्किप कर दोगे, वीडियो को छोड़ दोगे, फिर आप लोग कमेंट्स करोगे, इसलिए बोल रहा हूँ पहले पूरा वीडियो देख लो, फिर बताऊंगा नोटिफिकेशन कैसे डाउनलोड करना है। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले आपको लेके चलते हैं ऑफिशियली नोटिफिकेशन पर। आप लोग यहाँ पे दोस्तों देखिए, हमने जो है ऑफिशियली नोटिफिकेशन ओपन की है और अभी दोस्तों आज है 12 नवंबर। अभी दोस्तों 10 मिनट पहले जो है यह नोटिफिकेशन वेबसाइट पर रिलीज कर दी गई है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं 12 नवंबर 2021 और ऊपर आप लोग डेट भी यहाँ पे देख सकते हो। यहाँ पे डेट आप लोग देखिए 12/11/2021। तो दोस्तों 12 नवंबर 2021 अभी अभी यह ऑफिशियली नोटिफिकेशन जो है रिलीज किया गया है। नोटिफिके-, नोटिफिकेशन नंबर देख लो, यहाँ पे नोटिफिकेशन नंबर दिया गया है 6002 से 6003, government of NCT of Delhi, Delhi subordinate services selection board. जी हाँ दोस्तों, DSSSB की तरफ से यह भर्ती आ रही है। इसमें बहुत सारे डिपार्टमेंट है और बहुत सारे यहाँ पे ग्रुप बनाए गए हैं। अब को-, कितने ग्रुप हैं और कितने यहाँ पे पेज हैं, तो कुल 7 पेज हैं। और अगर हम टोटल ग्रुप की बात करें दोस्तों, अलग-अलग ग्रुप है और अलग-अलग आप लोगों का एग्जाम होगा। टोटल ग्रुप की बात करें तो 44 ग्रुप है और 44 अलग-अलग आप लोगों का एग्जाम होगा, क्योंकि दोस्तों ग्रुप वाइज यहाँ पे एग्जाम होगा। 44 ग्रुप है और ऊपर यहाँ पे देखिए तो बता दें यह दोस्तों अप्रूवल मिल चुका है। जी हाँ, गवर्नर के द्वारा, गवर्नर के द्वारा दोस्तों यहाँ पे अप्रूवल मिल चुका है कंबाइंड एग्जाम के लिए। और ये दोस्तों बता दें यहाँ पे देखिए इकतीस दिसंबर 2022 तक जो वैकेंसी की डिटेल्स है यह आ चुकी है। ये दोस्तों इकतीस दिसंबर 2022 तक जिस डिपार्टमेंट वैकेंसी है उसकी डिटेल्स यहाँ पे आ चुकी है। जैसे कि नॉर्थ डीएमसी, जी हाँ, नॉर्थ डीएमसी में 31 दिसंबर 2022 तक जितनी वैकेंसी खाली है इसकी यहाँ पे वैकेंसी की जो डिटेल्स है दोस्तों आ चुकी है। तो यह 31 दिसंबर 2022 की वैकेंसी की डिटेल्स है। ऊपर यहाँ पे आप लोग जैसे कि नोटिफिकेशन को पढ़ोगे तो यहाँ पे साफ साफ बोला गया है कि जल्द ही दोस्तों, बिल्कुल जल्द ही यह नोटिफिकेशन आएगी। ये जल्दी वैकेंसी DSSSB जारी करने वाला है। यहाँ पे आप लोग चेक कर लो। और यहाँ पे दोस्तों बता दें तो जनवरी 2022, जनवरी 2022 में 99% उससे पहले भी भर्ती आएगी, लेकिन दोस्तों जनवरी में ही आप लोगों की वैकेंसी आएगी या उससे पहले भी वैकेंसी आ, आ सकती है। लेकिन मैं गारंटी से कह रहा हूं कि आपको दोस्तों बता दें तो जनवरी में भर्ती 100% आ जाएगी। अभी वैकेंसी बढ़ने भी वाली है। और बाकी आप लोग इस नोटिफिकेशन को अच्छे से देख लो। तो यहाँ पे बोला गया कि 2022 में यह नोटिफिकेशन आएगी, तैयारियां बिल्कुल कंप्लीट है, जल्द ही यहाँ पे वैकेंसी आएगी, लेकिन थोड़ा सा वेट करिए, आगे अभी आपको बताऊंगा। सबसे पहले यहाँ पे देखिए ग्रुप वाइज यहाँ पे वैकेंसी की डिटेल्स दोस्तों देने वाले हैं, जिसमें यहाँ पे सीरियल नंबर आप लोग अपना देख लेना, पोस्ट नेम यहाँ पे देख लेना। इसके बाद मिनिमम, मिनिमम क्वालिफिकेशन की इन्फॉर्मेशन दी गई है, तो बिल्कुल ऑफिशियली क्वालिफिकेशन की जानकारी दे दी गई है। और डिपार्टमेंट का दोस्तों यहाँ पे नेम दिया गया है और यहाँ पे कैटेगरी दी गई है। देखिए सबसे पहले यूआर कैटेगरी दी गई है, फिर ओबीसी कैटेगरी की इन्फॉर्मेशन दी गई है, ईडब्ल्यूएस की इन्फॉर्मेशन दी गई है, एससी, एसटी और टोटल यहाँ पे जो है कितनी वैकेंसी है इसकी इन्फॉर्मेशन दी गई है। इसके अलावा दोस्तों आपको बता देते हैं जो यहाँ पे बोला जा रहा है कि वैकेंसी नॉट रिपोर्टेड, तो अभी दोस्तों वैकेंसी जो है जो डिपार्टमेंट है जैसे कि एनडीएमसी है डिपार्टमेंट जो है, इन्होंने अभी वैकेंसी की डिटेल्स जो है DSSSB को भेजा नहीं है, इसलिए वैकेंसी आपकी बढ़ेगी। इसमें एक और अपडेट आएगी, थोड़ा वेट करिए। और एक और यहाँ पे देखिए डिपार्टमेंट है जिसमें ब्रेकअप ऑफ वैकेंसीज अवेटेड, तो दोस्तों बता दें अभी वैकेंसी का वेट चल रहा है, बस थोड़ी वैकेंसी यहाँ पे अपडेट आएगी तो वैकेंसी आप लोगों की बढ़ेगी। जो यहाँ पे डिपार्टमेंट है इन्होंने जो है DSSSB का वैकेंसी की डिटेल्स अभी नहीं भेजी है, तो इसलिए थोड़ा सा आप लोग वेट करिए। अब यहाँ पे बात करेंगे, देखिए दोस्तों सभी पोजीशन की बात करेंगे, JE, AE, TGT, PGT, ANM, staff nurse, pharmacist. तो वीडियो को स्किप मत करना, माफ़ी चाहता हूँ कि थोड़ा सा वीडियो लंबा होगा, लेकिन आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दी जाएगी। इसके बाद दोस्तों आप लोग देखिए group one junior engineer civil में पाँच सौ चौरानवे वैकेंसी आ रही है।
जिसमें फ्रेशर अप्लाई करेंगे, बिना एक्सपीरियंस के भी अप्लाई कर सकती हो। अगर आपने तीन साल का डिप्लोमा सिविल इंजीनियरिंग कोर्स कर रखा है तो बिल्कुल आप लोग फॉर्म को यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। इसके बाद देखिए दोस्तों जेई इलेक्ट्रिकल में और सेक्शन ऑफिसर इलेक्ट्रिकल में टोटल 79 वैकेंसी है, जिसमें डिप्लोमा इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग वाले फॉर्म को अप्लाई करेंगे। इसके बाद ग्रुप थर्ड की बात करें तो इसमें दोस्तों असिस्टेंट इंजीनियर की वैकेंसी है इलेक्ट्रिकल में। अगर इसमें आपने डिग्री कर रखा है, बी बी टेक कर रखा है इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में, तो आप लोग जो है असिस्टेंट इंजीनियर में अप्लाई करोगे। इसमें कुल दस वैकेंसी है। इसके अलावा दोस्तों बात करें ग्रुप फोर की, तो ग्रुप फोर में अगर आपने मात्र दसवीं पास कर रखा है तो आप लोग दोस्तों ग्रुप फोर में, जी हाँ ग्रुप फोर में अप्लाई करोगे। 612 वैकेंसी दसवीं पास के लिए आ रही है। इसमें आपकी जो पोजीशन है उसकी इन्फॉर्मेशन है, एलडीसी की वैकेंसी है, इसमें भी दसवीं पास अप्लाई करेंगे। स्टेनो इंग्लिश की वैकेंसी, स्टेनो हिंदी की वैकेंसी, फील्ड क्लर्क की यहाँ पे वैकेंसी, इसके अलावा एलडीसी है, पीए सेक्रेटरी की है। ऐसे भी यहाँ पे कुल टेन प्लस पोजीशन है जिसमें दसवीं पास अप्लाई करेंगे और छः सौ बारह छः सौ बारह वैकेंसी है। अपनी कैटेगरी यहाँ पे देख लो। इसमें दोस्तों नॉर्थ डीएमसी में, नॉर्थ देखिए एमसीडी में, एमसीडी में अगर हम बात करें तो एमसीडी में तीन डिपार्टमेंट है, तीन म्यूनसिपल कॉरपोरेशन है, जैसे कि नॉर्थ, साउथ और ईस्ट। नॉर्थ में 260 वैकेंसी, साउथ में 12 वैकेंसी और ईस्ट डीएमसी में 328 वैकेंसी है। तो दोस्तों एमसीडी में ज़्यादा वैकेंसी है। इसके बाद देखिए डीटीसी में वैकेंसी है ही नहीं। जी हाँ दोस्तों, डीटीसी की वैकेंसी क्यों नहीं है, क्योंकि बता दें तो डीटीसी में अगर हम बात करते हैं तो जो स्टेनोग्राफर इंग्लिश और स्टेनो स्टेनोग्राफर हिंदी है, अभी 2021 में जो भर्ती निकाली गई थी इसमें कंप्लीट हो चुकी है, ज्वाइनिंग अभी बाकी है, लेकिन दोस्तों लास्ट में ज्वाइनिंग हो जाएगी, इसलिए अभी यहाँ पे 2022 में वैकेंसी नहीं है। स्टेनो इंग्लिश और स्टेनोग्राफर हिंदी में तो वैकेंसी है नहीं। और इसके अलावा देखिए डीएमबी जूनियर स्टेनोग्राफर, तो स्टेनोग्राफर की वैकेंसी 2021 जो यहाँ जो साल चल रही है इसमें ही कंप्लीट हो गई है, इसलिए वैकेंसी नहीं है। बाकी एलडीसी में वैकेंसी है, फील्ड क्लर्क में वैकेंसी है, ऐसे करके आप लोग देख लो। आगे बढ़ते हैं दोस्तों और हम बात करेंगे स्टेनोग्राफर ग्रुप फाइव की बात करेंगे सबसे पहले। और ये दोस्तों बारहवीं पास है। अब इसमें बारहवीं पास में ग्रुप फाइव में रखा गया है और ग्रुप फाइव में बारहवीं पास में एक हज़ार एक सौ छत्तीस वैकेंसी है, जिसमें स्टेनोग्राफर ग्रेड थर्ड में वैकेंसी है, आप लोग यहाँ पे चेक कर लो। इसके बाद स्टेनोटाइपिस्ट की यहाँ पे वैकेंसी है एमसीडी में, देखिए वैकेंसी की लिस्ट दी गई है। और ईस्ट डीएमसी की वैकेंसी अभी आना बाकी है, है ना। और इसके बाद दोस्तों देखिए स्टेनोग्राफर ग्रेड थर्ड है, एलडीसी है, स्टेनोग्राफर ग्रेड थर्ड है। अपना यहाँ पे डिपार्टमेंट चेक करते रहना। इसमें जो बारहवीं पास है मात्र बारहवीं पास अप्लाई करेंगे और ग्रुप फाइव में बारहवीं पास अप्लाई करेंगे, एक हज़ार एक सौ छत्तीस वैकेंसी है। बाकी आप लोग अपनी पोजीशन अपनी कैटेगरी देख लो, जनरल में कितनी कैटेगरी है, ओबीसी में कितनी कैटेगरी है, एससी में कितनी कैटेगरी है और कैसे नोटिफिकेशन को डाउनलोड करना है प्यारे दोस्तों अभी आगे बताऊंगा। इसके बाद ग्रुप सिक्स की बात करें तो ग्रुप सिक्स में देखिए तो एनडीएमसी और डीओई में वैकेंसी जो है अभी रिपोर्ट नहीं की गई है। बाकी असिस्टेंट टीचर प्राइमरी की vacancy assistant teacher primary level की है, टीचर प्राइमरी लेवल की है। जैसे कि अगर आपने डिप्लोमा डीएलएड कर रखा है, बीएड कर रखा है और इसके साथ आपने सी टेट टेट क्वालिफाई कर रखा है तो आप लोग अप्लाई करोगे। इसमें कितनी वैकेंसी है तो एक हज़ार सात सौ तिरपन वैकेंसी है। सबसे ज़्यादा वैकेंसी टीचर की है, असिस्टेंट टीचर, प्राइमरी टीचर की यहाँ पे वैकेंसी है, जो कि दोस्तों यहाँ पे देख लो एक हज़ार सात सौ तिरपन वैकेंसी है। और अभी यहाँ पे दो डिपार्टमेंट की वैकेंसी आना बाकी है, तो और भी यहाँ पे वैकेंसी दोस्तों बढ़ने वाली है। आगे देखिए हम बात करते हैं ग्रुप सेवन की, तो ग्रुप सेवन में भी जो यहाँ पे ड्राफ्ट्समैन है, जैसे कि जो ड्राफ्ट्समैन का कोर्स कर रखे हैं वे अप्लाई करेंगे, है ना। आगे बात करते हैं, देखिए एक और वैकेंसी जैसे कि ग्रुप एट की बात करें तो ग्रुप एट में डी एच जी में दसवीं पास अप्लाई करेंगे। स्टोर कीपर, स्टोर सुपरवाइजर में एक एक वैकेंसी है, you are category में है, तो सभी लोग अप्लाई करेंगे। ग्रुप एट में दसवीं पास वैकेंसियाँ हैं। अगर मैं आपको बताऊं तो दूसरे स्टेट वाले हैं, दिल्ली को छोड़ के जो भी स्टेट है, चाहे आप उत्तर प्रदेश हो, चाहे आप उत्तराखंड, राजस्थान, बिहार, मध्य प्रदेश, आप जो है जनरल या यूआर कैटेगरी में ही अप्लाई करोगे। तो दूसरे स्टेट वाले जो है यूआर कैटेगरी में ही वैकेंसी देखें। इसके बाद देखिए <clears throat> इसके बाद दोस्तों ग्रुप नाइन में दसवीं पास अप्लाई करेंगे, लेकिन इसमें जो है ड्राइवर की वैकेंसी है। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं जो लैब टेक्नीशियन है, देखिए लैब टेक्नीशियन पैरामेडिकल स्टाफ की यहाँ पे वैकेंसी है। एच एंड एफ डब्ल्यू और एन डी एम सी में वैकेंसी है, एन डी एम सी की वैकेंसी आना बाकी है। एच एंड एफ डब्ल्यू की वैकेंसी आ चुकी है। कुल बारह वैकेंसी है इसमें लैब टेक्नीशियन की कुल बारह वैकेंसी, जिसमें अगर आपने डी एम एल टी कर रखा है या बी एम एल टी कर रखा है तो भी आप लोग लैब टेक्नीशियन ग्रुप टेन में अप्लाई कर सकती हो। दोस्तों ग्रुप वाइज बांटा गया है तो याद रखिए ग्रुप इलेवन में फार्मासिस्ट और जूनियर फार्मासिस्ट की यहाँ पे टोटल एट्टी टू वैकेंसी है। इसमें जो है डिपार्टमेंट देख लो D M B, H and F W, D T L में, डी टी एल में देखिए दो वैकेंसी ओ बी सी में है, you are category में वैकेंसी नहीं है। इसमें अगर आपने बी फार्मा का रखा है या डी फार्मा का रखा है तो देखिए डी फार्मा वाले जो हैं जूनियर फार्मासिस्ट में अप्लाई करेंगे, जो फार्मासिस्ट की वैकेंसी है इसमें बी फार्मा अप्लाई करेंगे। इसके बाद देखिए ग्रुप ट्वेल्व की बात करें तो ग्रुप बारह में दसवीं दसवीं पास के साथ है, अगर आपने डी फार्मा का रखा है तो ग्रुप बारह में अप्लाई करोगे। इसमें एलोपैथी फार्मासिस्ट की वैकेंसी है और डिस्पेंसर फार्मासिस्ट की वैकेंसी है। इसमें दसवीं के साथ अगर आपने फार्मासिस्ट का रखा है तो अप्लाई करोगे। ऊपर जो है बारहवीं पास होना जरूरी है, तो अगर आपने बारहवीं पास का रखा है और डी फार्मा का रखे हो तो ऊपर जो यहाँ पर दिया गया है ऊपर ग्रुप इलेवन में अप्लाई करोगे, लेकिन जो दसवीं पास कर रखे हैं और जो डी फार्मा कर रखे हैं वे ग्रुप ट्वेल्व में अप्लाई करेंगे। आप लोग ऐसे देखते रहिए दोस्तों, सारी इन्फॉर्मेशन देंगे क्योंकि आपको फुल इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में दी जाएगी। इसके बाद मोस्ट इंपॉर्टेंट ग्रुप थर्टीन की बात करें तो ग्रुप थर्टीन में anm की वैकेंसी है, इसके अलावा staff nurse है, नर्सिंग ऑफिसर की वैकेंसी है और staff nurse ग्रेड बी की वैकेंसी है। हम बात करेंगे anm की, तो anm की दोस्तों एच एंड एफ डब्ल्यू में वैकेंसी थर्टी फोर है, है ना। anm H and F W में थर्टी फोर वैकेंसी, एमसीडी नॉर्थ डीएमसी में 24 वैकेंसी, साउथ डीएमसी में 75 वैकेंसी है। यह हम anm की बात कर रहे हैं, anm की बात कर रहे हैं। ईस्ट डीएमसी में एक सौ बावन वैकेंसी है, 312 वैकेंसी यहाँ पे दोस्तों है, है ना, जिसमें staff nurse, नर्सिंग ऑफिसर की देखिए 16 वैकेंसी है। बाकी एनडीएमसी का आना बाकी है और जो ये एनडीएमसी है ये दोस्तों anm की वैकेंसी आना बाकी है। देखिए एनडीएमसी जो डिपार्टमेंट है अभी इसकी वैकेंसी आना बाकी है, चाहे कोई भी वैकेंसी की डिटेल्स देख लो, किसी की भी नहीं है, चाहे 10वीं पास हो, 12वीं पास हो या और भी staff nurse हो, anm हो, जो एनडी, एनडीएमसी डिपार्टमेंट में जो वैकेंसी है अभी उन्होंने भेजा नहीं है DSSSB को, इसलिए एनडीएमसी की वैकेंसी आना बाकी है। Staff nurse, nursing officer <coughs> sorry maths की बात करें तो 5 वैकेंसी है, यूआर कैटेगरी में है, अगर टोटल 16 वैकेंसी है। बाकी आप लोग डिपार्टमेंट देखते रहना। डीजेबी में कुल 11 वैकेंसी है staff nurse ग्रेड बी की। वहीं अगर हम बात करें anm की, तो अगर anm में अगर आपने anm कोर्स कर रखा है, anm कोर्स कर रखा है, एक्सपीरियंस नहीं है, फ्रेशर हो, तो आप लोग anm में अप्लाई करोगे। इसके अलावा जो यहाँ पे staff nurse, nursing officer, staff nurse grade B है, इसमें GNM बीएससी नर्सिंग अप्लाई करेंगे, फ्रेशर अप्लाई करेंगे, बिना एक्सपीरियंस के भी अप्लाई दोस्तों कर सकते हो। आगे देखिए तो ये दोस्तों लीगल असिस्टेंट डिग्री जैसे कि एलएलबी है, ये इनके लिए वैकेंसी है। ग्रुप 15 में एग्रीकल्चर लाइन में वैकेंसी है, अगर आपने एग्रीकल्चर में बीएससी कर रखा, बीटेक कर रखा तो भी अप्लाई कर सकते हो। ग्रुप 16 में लेक्चरर की वैकेंसी, पीजीटी, टीजीटी की वैकेंसियाँ है। इसके बाद देखिए दोस्तों, तो आगे देखते रहिए, यहाँ पे जो है लेक्चरर फिजिक्स की ग्रुप 23 है। और इसके अलावा आप लोग देखते रहिए, आप लोग आप देख लेना दोस्तों, बहुत सा टोटल अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे सभी टीजीटी की वैकेंसी है, टीजीटी मैथ की यहाँ पे वैकेंसी देख लो, और इसके बाद यहाँ पे टीजीटी इंग्लिश में वैकेंसी देख लो। इसके बाद असिस्टेंट इंजीनियर सिविल की अभी यहाँ पे वैकेंसी है। असिस्टेंट इंजीनियर सिविल में दोस्तों ग्रुप 30 में बांटा गया है, और इसमें जो अगर हम बात करते हैं तो 70 वैकेंसी है असिस्टेंट इंजीनियर सिविल की। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं तो टीजीटी, अगर हम बात करते हैं हिंदी तो हिंदी देखते रहिए। लैब टेक्नीशियन में देखिए एक वैकेंसी है ग्रुप, ग्रुप 42, इसमें जो लैब टेक्नीशियन में एक वैकेंसी है डीएसडब्ल्यू की, और डीएएम में अभी वैकेंसी नहीं आई है, तो अभी आप लोग वेट करिए, इसमें 10वीं पास अप्लाई करेंगे। बाकी ड्राइवर की वैकेंसी 12वीं पास अप्लाई करेंगे। ड्राइव देखिए यहाँ पे ड्राइंग टीचर की है, ड्राइंग टीचर की काफ़ी अच्छी वैकेंसी है एजुकेशन डिपार्टमेंट में। यहाँ पे अगर हम बात करते हैं तो 223 वैकेंसी है, एक डीएसडब्ल्यू में एक वैकेंसी, 224 वैकेंसी कला टीचर की है। बाकी आप लोग ऐसे देख लो। और दोस्तों जनवरी से पहले ही यह नोटिफिकेशन आएगी या जनवरी में हंड्रेड एंड टेन परसेंट भर्ती आएगी। अभी देखिए तो अगर प्रेजेंट की बात करें तो पाँच हज़ार दो सौ छिहत्तर प्लस वैकेंसी है। अभी जो अलग अलग डिपार्टमेंट है, अभी हमने आपको दिखाया है एन डी एम सी की वैकेंसी आना बाकी है। अभी जो यहाँ पे देखिए वैकेंसी नॉट रिपोर्टेड एट, तो ये जो वैकेंसी अभी आगे अपडेट होगी, तो जब अपडेट होगी तो वैकेंसी आप लोगों के लगभग सात हज़ार प्लस वैकेंसी हो जाएगी। सात हज़ार प्लस वैकेंसी दोस्तों 2022 में आ रही है और जनवरी में आएगी। अब आप लोगों का कंबाइंड एग्जाम होगा, ग्रुप वाइज एग्जाम होगा। जैसे ग्रुप फोर का दसवीं पास है तो ग्रुप फोर के लिए दसवीं पास अप्लाई करेंगे और ग्रुप फोर का जो है अलग से एग्जाम होगा और ग्रुप थर्टीन में anm staff nurse है, इन लोगों का अलग अलग एग्जाम होगा। तो ऐसे करके दोस्तों एग्जाम होगा। तो थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लेकिन हाँ दोस्तों माफ़ी चाहता हूँ मैं, चलिए आपको दिखा देता हूँ ऑफिशियली वेबसाइट पर नोटिफिकेशन कैसे डाउनलोड करोगे। तो ये दोस्तों ऑफिशियली देखिए वेबसाइट है, मैं एक बार इसे रिफ्रेश कर देता हूँ। DSSSB का दोस्तों ये ऑफिशियली वेबसाइट है, इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। आपको नीचे आना है, जैसे नीचे आओगे तो यहाँ पे देखिए लेटेस्ट अपडेट के नीचे आओगे तो व्हाट्स न्यू वाले ऑप्शन पे जाना है। व्हाट्स न्यू वाले ऑप्शन पे देखो office memorandum regarding combined examination, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद दोस्तों एक नई पेज ओपन हो जाएगी और इसमें दोस्तों लिंक आपको मिल जाएगा, जो कि लास्ट अपडेट देख सकते हो बारह नवंबर 2021, लैंग्वेज इंग्लिश है और दो दशमलव बारह एम बी का पीडीएफ है, इसे डाउनलोड कर लो। डाउनलोड यहाँ पे देखिए, जैसे आप लोग डाउनलोड करोगे तो नोटिफिकेशन बिल्कुल ओपन हो जाएगी। तो यहाँ पे दोस्तों देखिए लिंक एक्टिवेट हो चुका है और पीडीएफ दोस्तों डाउनलोड हो चुका है। तो इस पर दोस्तों आप लोगों को क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद देखिए नोटिफिकेशन ओपन हो चुका है। तो जल्दी से नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लो। ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। थैंक यू दोस्तों, पूरा वीडियो देखने के लिए आपका थैंक यू.